नमस्कार किसान भाईयो मैं आपका दोज चात्रपाल सिंग और आप देख रहे हैं अपना यूटूब चनल राइगरो चात्र किसान भाईयो आज आपको एक ऐसी पोड़क्ट के बारे बताते हैं जो मार्केट में बहुत अच्छे से ग्रोध कर रहा है और इसका जो रिजल्ट है फसलों पर बहुत अधिक दिखाई देगा किसान भाईयो आपको अगर बात करते हैं तो अब तक जो सेजिंटा कंपनी है जिसने अब तक कोई माइक्रो नुटन नहीं बनाया था दानेधार तो अब सेजिंटा कंपणी ने एक माइक्रो नुटन बनाया इसका नाम है कूकल किसान भाईयो मेरे पास एक डेमो आया था डारेक्ट कंपनी से उसके मैं ने ट्राइल लगा आया था यहां पर और उसका मैं आपको दिखाता हूँ कैसा रिजल्ट है कैसा प्रोक किया था मैंने पूरी जानकारी देते हैं आपको तो किसान भाइयो कूकल लगाने से जो है आपको एक तो जो कल्ले हैं वो बहुत अधिक निकल के आए मैं सब जानकारी देता हूं आपको और कितने कल्ले हैं कैसे करके की लगवाया था पूरी जानकारी मिलेगी किसान भाईयों आपको कि न भोक drip को क DAY किलूक यह तो इसका निकालते हैं उपन करते हैं पुरो कैसे तरिका से हैं यह जो जब यह लिया है यह हमने लगाइज लगव्तीन विगा की हिसाब से लिया है इसको जब भी प्रियोग करें तो कम यूरिया में प्रियोग करना रहता है इसका तो हमने बैने के साथ से इसमें अच्छे से मिला लेंगे कूकल को और किसान भायो मिलाने के बाद अच्छे तरीका से फिर हम इसको खेत में डालते हैं कैसे करके किसान भायो हमने इस इसमें तो जो कल्लों की संक्या है वो बहुत अधिक दिखाई देती होगी आपको पूरा अच्छे से खेच चल आया है पूरा पिलाड मगर हमने जो ट्रैल लगाया था लगबग लगबग तीन विगा में लगाया था क्योंकि हमारे पास दो कल्लों के आसपास आया था पैकिं मेडियम मुंड पे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सत्रा अठारा उन्नेस बीस इकिस बाइस तेस चोविस पचिस चब्यस 27 28 29 31 32 33 34 35 तो किसान भाईयों जैसा कि आप देख पा रहे हैं इस मुंड़ों में 35 कल्ले हैं मगर 35 जो कल्ले हैं हलागी 35 कल्ले इस खेत में जादा हैं क्योंकि 35 जो कल्ले हैं उनमें बालिया नहीं निकलेंगे बालियां जो निकल के आएंगी लगबग लगबग 18 से 20 जो कल् कल्ले हैं इस अपरत का मैं आती हैं प्तवाट के निकल के आती हैं तो आपको उच्छी पैदावार मिलेगी 35 35 कल्ले द्खाई दे रहें आपको जैसे कि 35 यह जो कल्ले हैं इस 35 इस कल्लों में जू है नहीं निकलेंगी तो खिसान भाईयोर ज्यादा जो पौदो को अपने लोग भोजन डालते हैं, वो सभी जो कल्जें उन में सप्लाई होता है, मगर जो बालीयां हैं, वो लगब-लगब 18 से 20 कल्लों में बालीयां निकल के आएंगी, बागी के कल्ले छोटे रह जाएंगे, जिन में बालीयां नहीं निकलेंगे, जो बांज रहे जाएंगे तो किसान भाईयों इस चीज का विश्य ध्यान दें अगर आप अपनी जो फसल है उसमें कूकल का प्रियोग करते हैं इसमें धान में जो इसकी डोज है वो डवल हो जाती है गन्ने में इसकी जो डोज है वो डवल हो जाएगी तो किसान भाईयों आट से दस किलोग्राम पिरते एकड के हिसाब से लगाएं और आप कूकल से ज़्यादा पैदावाल ले सकते हैं किसान भाईयों आप देख पा रहे हैं पूरा खेत अच्छे से चल रहा है तो अगर किसान भाईयों आपकी कोई समस्या है आप ज़्यादा कोई देखकत आ चुकिए आपकी फजल में तो आपको डिस्प्ले पे मेरा नंबर देख रहा है इस नंबर पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं आपकी जो भी समस्या है मैं पूरी कोईसिस करूँगा आपकी समस्या को खतम करने का तो किसान भाईयों अगर आपको वीडियो अच्छे लगी तो अपने दोस्तों के साथ सेर करें जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार जैहिंद